हिंदी दिवस गुड मॉर्निंग शुक प्रभाद क्या बात है? आज अगदम शुद्ध हिंदी आज तारीफ क्या है? आज 14 सेप्टेंबर गलत! आज 14 सेप्टेंबर नहीं, 14 सितंबर है और आज हिंदी दिवस है कम से कम आज तो शुद्ध हिंदी बोलो यार, मैं भूल गया था शॉरी उफ, गलती हो गई हमारे मूँ में या इंगलिष इतनी फिट बैठी है न कि सॉरी, ओहो, माफ करो इंगलिष इतनी चीपा के बैठी है न कि हम चाह कर भी पूरा एक वाक शुद्ध हिंदी में नहीं बोल पाते इसलिए आज की दिन हम सिर्फ हिंदी में बात करेंगे तभी वहाँ गट्टू और चिंकी आते हैं गुद मॉनिंग मम्मी गुद मॉनिंग मम्मी पापा गुद मॉनिंग नहीं शुप प्रभात कहो और पापा मम्मी नहीं माता जी पिता जी कहो आप क्या कह रहे हो हमें तो कुछ समझ में नहीं आ रहा पापा फिर से पापा सॉरी पिता जी सॉरी आप मुझे कोई कि ये सब क्या चल रहा है मैं समझाती हूँ बच्चों आज 14 सितंबर है आज हिंदी दिवस है आज ही की दिन हिंदी को हमारी राश्ट्र भाषा के रूप में स्विकारा गया था तो क्योंना हम आज की दिन शुद हिंदी में बात करें स्टेस्टिक आइडिया चिंकी शुद हिंदी इंग्लिश नहीं ऐसा है तो फिर आप इंग्लिश में क्यों बोली मैं कहां इंग्लिश में बोली अभी तो कहां क्या इंग्लिश अरे तु कहना क्या चाहता है वाया कहना चाहता है कि तुम अंग्रेजी को इंग्लिश बोल गई हिंदी मैं इंग्लिश को अंग्रेजी कहते हैं आप भी बोले क्या? इंग्लिश कब? अभी तो बोले ओ गौड फिर से बोले फिर से बोले ए भगवान मैं तो भाई ओफिस सौरी, माफ करो कारयालो निकल रहा हूँ गट्टू और चिंकी स्कूल आते हैं मिसरा सर बच्चों से कहते हैं बच्चों आज कौन सी तारीक है? 14 सितंबर आज क्या विशेश है? आज हिंदी दिवस है तो आज हम प्रयास करेंगे कि हम सब एक दूसरे के साथ सिर्फ शुद्ध हिंदी नहीं वरतलाब करेंगे इंगलिश का उप्योग भूल कर भी नहीं करेंगे सर भूल तो आपने ही कर दी हिंदी में अंग्रेजी कहते हैं इंगलिश नहीं? भूल तो तुमसे भी हुई है चिंकी हिंदी में गुरू जी कहते हैं सर नहीं यह सुनकर मिसरा सर के साथ साथ पूरा क्लास हंसने लगता है तभी क्लास में हेड मास्टर पांडे आते हैं यह हंसी किस बात पर हो रही है? कुछ नहीं महोदे हिंदी दिवस मनाया जा रहा है हिंदी बोलने के लिए भी अंगरे जी का सहरा लिया जा रहा है इसलिए सब हंस रहे हैं अच्छा मैं समझ गया बच्चो चिंता ना करो आज हिंदी दिवस के आउसर पर एक ऐसे वक्त आपको संबोधित करेंगे कि आपको आपके सारे जबाब मिल जाएंगे अब मैं शुकला जी से प्राथना करता हूँ कुवे आएं और बच्चो से वर्तलाब करें शुकला जी माइक पर आते हैं हेलो फ्रेंड्स शुकला की बात सुनका टीचर्स और बच्चे सब हैरान हो जाते हैं आप चौक गए हूँगे कि हिंदी दिवस होने के बावजूद भी मैंने अंग्रेजी में आपको हेलो कहा फ्रेंड्स कहा बच्चो मैं भी जब आपकी उम्र का था और हमारे स्कूल में जब हिंदी दिवस मनाया जाता था तब हमको भी शुद्ध हिंदी में बोलने को कहा जाता था आपकी तरह हम भी शुद्ध हिंदी बोलने के चकर में अंग्रेजी के कुछ शब्द बोल बैठते थे और फिर हमारा भी मजाग बनाया जाता था यह हर साल होता है हिंदी दिवस आता है, तो शुद हिंदी में बात करो, और दूसरे दिन, दूसरा दिन भूर जाओ, गलती आपकी नहीं, गलती हम बड़ो की है, हम सिजनेबल बन गया है, और आपको भी वहीं बना रहा है, अरे भाई हिंदी हमारी मात्र भासा है, एक ही दिन क्यों, साल भर हम हिंदी में ही बात करने चाहिए, और ऐसा होता नहीं, आज के दिन ही हम नमस्ते कहते हैं, और कल फिर से हेलो हाई बाय बाय पर आ जाते हैं, इसलिए मेरा मानना है कि एक ही दिन पीर हिंदी में बात करना, और बाकी की दिन अंगर ऑग रजी जारना ढोंग है, आप देश के भविष्य हैं। साल के एक ही दिन हिंदी भाषा बोलकर दूसरे दिन भूल नहीं जाना है। हमें हर दिन हर घंटे हमारा देश, हमारी भाषा और देश के लोगों से प्यार करना है। अभी हमारे देश का भविष सूजवल होगा। जै हिंद जै भारत। ओहू, इतना सब कहां उन्होंने। सच कहां उन्होंने। हमें भी बच्चों को सिर्फ आजी के दिन हिंदी में बात करने का अगरा नहीं करना चाहिए। बलकि रोज शुद हिंदी बोलनी चाहिए। और मैंने सुना है जो बच्चे अपनी मात्र भासा आउगत कर लेते हैं और दुनिया की कोई भी भासा आसानी से सीख सकते हैं। बच्चों क्या कहते हो। पापा, हमें इंग्लिश, जर्मन, फ्रेंच जैसी सभी भाशाएं सीखनी हैं। लेकिन पहले हमें हमारी हिंदी मजबूत बनानी हैं। उसके लिए हमें क्या करना होगा? उसके लिए हिंदी में बात करो। हिंदी पढ़ो और हिंदी सुनो। अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आ रहे हैं तो इन्हें लाइक करें, कमेंट करें और सब्सक्राइब करें